नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. एनसीईआरटी की किताबों से मुगल साम्राज्य का हिस्सा हटाए जाने पर बवाल मचा हुआ है, लेकिन उत्तराखंड राज्य के बारे में भी एक चैप्टर एनसीईआरटी की किताब से हटा दिया गया है। उत्तराखंड में अभी इस मामले को लेकर कोई हो हल्ला, कोई राजनीति होती हुई नजर नहीं आई है। मैं आपको बताऊं, उत्तराखंड में एक मूवमेंट चला था, चिपको मूवमेंट, चिपको आंदोलन। 1970 के दशक में यह आंदोलन चमोली जिले में चलना शुरू हुआ था। 1973 में इस आंदोलन की शुरुआत हुई थी और अगले कुछ वर्षों तक इस आंदोलन ने ना सिर्फ तत्कालीन उत्तर प्रदेश सरकार बल्कि केंद्र सरकार को भी हिला दिया था। चार बड़े नेताओं ने इस आंदोलन का नेतृत्व किया। सुंदरलाल बहुगुणा, जाने माने पर्यावरणविद, वो इस आंदोलन को लीड कर रहे थे। इसके अलावा चंडी प्रसाद भट्ट ने इस आंदोलन को लीड किया, गोविंद सिंह रावत ने इस आंदोलन को लीड किया और गौरा देवी ने भी इस आंदोलन को लीड किया। सबसे ज्यादा बात गौरा देवी की होती है क्योंकि विमेन एम्पावरमेंट के नाम पर गौरा देवी का नाम कई बार लिया जाता है। गौरा देवी अपनी सहयोगियों के साथ, साथियों के साथ पेड़ों से चिपक गई थी और किसी भी तरीके से उन्होंने पेड़ों के कटान को नहीं होने दिया था। वास्तव में यह पूरा मामला वन विभाग के ठेकेदारों और पर्यावरणविदों या आम जनता से सीधा जुड़ गया था, सीधा उनके बीच में विवाद हो गया था। वन विभाग के ठेकेदारों को एक ठेका मिला जिसमें उनको कई हजार पेड़ काटने थे और जो आंदोलनकारी लोग थे, स्थानीय लोगों के साथ मिलकर उन्होंने कहा कि ये जंगल हमारे हैं और इन्हें काटा नहीं जाना चाहिए, इसलिए इस आंदोलन को एक विस्तार मिल पाया था। इस आंदोलन का असर यह हुआ था कि तत्कालीन केंद्र सरकार भी हिल गई थी और उसके बाद ही वन एवं पर्यावरण मंत्रालय जैसा महत्वपूर्ण महकमा चलकर तैयार हुआ था। इंदिरा गांधी देश की प्रधानमंत्री थी, उन्होंने इसके बाद अगले पंद्रह वर्षों तक उत्तराखंड के पहाड़ों में वनों के, जंगलों के, पेड़ों के कटान पर प्रतिबंध लगा दिया था। अब ये सारी जानकारी यूपी हिल्स के नाम से एक चैप्टर में दर्ज थी, अब वो चैप्टर हटा दिया गया है। लोग सोशल मीडिया पर इसको लेकर कई तरीके के कमेंट्स लिख रहे हैं और खास तौर पर दिनेश प्रसाद सकलानी से सवाल पूछ रहे हैं कि आप उत्तराखंड मूल के ही रहने वाले हैं, आप तो कम से कम उत्तराखंड के इस आंदोलन की महत्व को समझते हैं। आप इस चैप्टर को ना हटाते तो उत्तराखंड का चिपको मूवमेंट पूरे देश भर के बच्चे लगातार पढ़ते रहते। खैर, ये राजनीति से अलग बात है। देखना यह होगा कि उत्तराखंड सरकार किस तरीके से रिएक्ट करेगी और उत्तराखंड के जो पर्यावरणविद है वो कैसे रिएक्ट करेंगे, शिक्षाविद कैसे रिएक्ट करेंगे। फिलहाल खबर यही है कि जो चिपको मूवमेंट 1970 के दशक में चमोली जिले में चलाया गया था वो एनसीईआरटी की किताबों से गायब हो गया है। साथियों, अभी के लिए फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाजत दीजिए। नमस्कार।